हलो एवरिवान आज का हमारा टॉपिक है चरगाफ सुरूल्स अरविन चरगाफ डियने पर स्टडी कर रहे थे इनका मकसद था तो मेजर दा बेस कंपोजिशन ऑफ डियने यानि इनको पता था डियने जो है इट कंटेंज दीज बेसे लाइक अडिनीन गौनीन साइटोसीन थ होता है डियने में और कितना पारिमीडियन प्रेजन्ट होता है डियने में तो यह सारी चीजें इनको मेजर करनी थी after completing दिया रिशर्च इनको डियने के बारे में कुछ बाते पता चली जिनको इन्होंने नाम दिया चरगाफ सुरूल्स चलिए देखते हैं चरगाफ सुरू यानि जितना Purine एक DNA Molecule या DNA Sample में होता है उसमें उतना ही Pyramidine होता है तो यहां पर इसको हम ऐसी भी लिख सकते हैं Adenine प्लस Gonine जो कि दोनुग Purines होते हैं यह बराबर होते हैं Cytocene प्लस Thymine So, the concentration of Purines and Pyramidines is equal in DNA Molecule और in a DNA Sample Irrespective of the source from where the DNA Sample is taken Rule number 2 क्या कहता है कि DNA में Amount of Adenine is always equal to amount of Thymine यानि DNA में जितना Adenine होता है उतना ही Thymine होता है यानि अगर Adenine DNA में 20% होगा Thymine भी 20% होगा अगर Adenine 30% होगा तो Thymine भी 30% होगा तो amount of Adenine is always equal to amount of Thymine in DNA इसी तरह से DNA में क्या होता है amount of gonin is always equal to amount of cytosine जैसा कि आप यहाँ पर देखिए अगर हमारे पास यह एक DNA molecule है आप देखेंगे एडिनीन कितने हैं पर 1, 2, 3, 4 और थाइमीन देखिए कितने होने चाहे थाइमीन भी चाहे होने चाहे 1, 2, 3 और 4 तो आपको याद रखना है तो DNA में जितना एडिनीन होता है उतना ही थाइमीन होता है इसे तरह से जितना गौनीन होता है उतना ही cytosine होता है तो अगर एक DNA में एडिनीन होगा 20% 20% तो थाइमीन कितना होगा? थाइमीन भी होगा 20% ठीक है? तो बागी क्या बज़ता है? gonine and cytosine उसका मतलब gonneine कितना होगा gonine होगा 30% और cytosine कितना होगा वो भी होगा 30% सब को मिलाकर कितना आता है 100% तो अगर आपको एक भी base का concentration पता होगा किसी बी dna में आप بाकी सारे basic की concentration जान सकते हैं suppose अगर adinine की concentration होगी किसी dna molecule में इसकी concentration होगी about 30% तो थाइमीन भी होगा 30% बागी बचता है 40% उसका 20% आएगा गॉनीन में और 20% आएगा साइटोसीन इतना आपको याद रखना है This is rule number 2 Rule number 3 क्या कहता है कि यह जो ratio है A plus T divided by G plus C इसको value हमेशा constant होता है for a species For example अगर आप DNA निकालोगे from humans किसी भी humans से आप DNA निकालोगे और यह ratio जो इसको calculate करोगे आप देखोगे अडिनीन कितना है इसको plus करोगे विथाइमीन कितना है डिवाइड बे करोगे G plus C यानि गॉनीन और साइटोसीन की concentration आपको एक value मिलेगा different species के लिए इसका value different होता है human beings के लिए for example value कितना होता है 1.52 यानि किसी भी human being से अगर आप DNA निकालते हैं और यह ratio calculate करते हैं तो आपको हमेशा value कितना मिलेगा 1.52 yeast के लिए यह ratio कितना होता है 1.79 इसी तरह से E. coli bacteria के लिए this ratio is how much exactly 1 टूलस कोलेकिवटेवले रूलस चरिगाफ सरूलस This is all for today THANKS एर वाँएं